हैलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब स्वाकत है आपका अपने चैनल पर देखिए का फ्रेंड्स आज में लेकर आई हूं आपके लिए जेम स्वैटल के बहुत ब्यूटिफुल सा डिजाइन इसको आप लेड़े जैकेट कार्डेगन इस सौल स्टॉल किसी प्रोजेक्ट में डा दाल सकते हैं देखिए कितना सुंदर और बहुत ही आथान सा डिजाइन है इसकी बेक साइड ऐसी रहेगी और यह राइट साइड से ऐसा रहेगा यह 3-3 मल्टिपल में डिजाइन डलेगा 3 फंदे 3 फंदे 3 फंदो के हिसाब से ही हम अपने फंदों को डालेंगे साइड से पहले फंदे को Slip करेंगे उसके बाद हम अपने पूरी रो सीधी बना लेंगे फर्स्ट रो राइट साइड से हमें पूरी सीधी सीधी बनानी है सभी फंदो को हम सीधा सीधा बुन लेंगे कि अब फर्स्ट रो में हम इसे भी फंदे अपने सीधे बना लेने हैं यह देखिएगा फर्स्ट रो हमारी तयार हो चुकी है लाश्ट के फंदे को भी हम सीधा बना लेंगे रॉंग साइड रॉंग साइड पर हम पूरी उल्टी उल्टी बना कर तयार करेंगे थर्ड रो राइट साइड से पहले फंदे को सिलिप करेंगे उसके बाद एक टो तीन यह जो तीसरे वाला हमारा फंदा है इसमें हम सलाई को इस तरह डिप करेंगे और इसको बुनेंगे इस वाले फंदे को लंबा सा लोग निकालेंगे और दो फंदे हम सीधे बनाएंगे एक दो और जो हमारा तीसरा फंदा है उसको हम छोड़ देंगे देखेगा तीसरे फंदे पर हम सलाई देते हुए बुनेंगे लंबा सा लोक निकालेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे इस वाले तीसरे फंदे को छोड़ देंगे, देखिए इस तरह हमारा यह डिजाइन बनता जाएगा, तीसरे फंदे में हमें धागा डालकर बुनना है, और दो फंदे हमें सीधे बनाने हैं, फिर इस वाले फंदे को हम छोड़ देंगे, तीसरे फंदे को हम बुनेंगे, लोक पूरी रोग को कम्प्लेट करेंगे, तीसरे फंदे में से हम एक लोग बनाना है 1,2,3 जो ठीडी वाला फंदा है इसमें से इस तरह हम लंबसा लोग बनाएंगे, लूज से लोग बनाना है ये, दो फंदे सीधे बनाएंगे. तीसरे फंदे में से हम लोग बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, तीसरे फंदे को छोड़ देंगे, दो फंदे में से लोग बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, देखे इस तरह यह हमारे तीन फंदे ही बार बार रिपीट होते जाएंगे, यह हमारे तीन कि तीसरे फंदे में से सलाई लेंगे और लोग बना कर दो फंदे हम सीधे बना देंगे प्लाश्ट में दो फंदे हम सीधे बना लेंगे कि रॉंग साइड फोर्थ रो पहले फंदे को स्लिप करेंगे उसके बाद हम अपने सभी फंदों को उल्टा-उल्टा बुन लेंगे हम मारा फोर फोर प्लाय है मैं ईस्टा करें डीजाइन कर लेंगे बनने बाद बहुत संदर लगता है और यह हमारा four rows का design है four row में हमारा एक design complete हो जाएगा उसके बाद एक row सीधी, एक row उल्टी और उसके बाद third row में फिर से हम इसी pattern को repeat करेंगे और इस तरह यह beautiful सा design बन कर तयार होगा आप इसको एक बार try जरूर करना और किसी भी project में आप इसको डाल सकते हो अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पूरा देखना thank you, thankful watching